दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है, Bihar DELED Admission 2024 को लेकर जो है ऑनलाइन शुरू कर दिया गया है। अगर आप बिहार बोर्ड से दो वर्ष वाला जो है DELED करना चाहते हैं, अगर आप बारहवीं पास हैं मिनिमम, तो आप फॉर्म को अप्लाई करिए, इंट्रेंस एग्जाम होगा, फिर आपका Result आएगा। Result आने के बाद से आप काउंसलिंग करेंगे तो प्राइवेट या गवर्नमेंट कॉलेज में आपको एडमिशन लेने का मौका मिलेगा। और मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो बना के बताया था कि कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप मैंने फॉर्म भर के बताया हुआ है। तो वो वीडियो आप लोग नहीं देखे तो देख लीजिएगा। उसी वीडियो में बहुत सारे कमेंट आए हुए थे, जिससे कमेंट ये है कि मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ और क्या मैं साथ में DELED कर सकता हूँ, ये कैसे करेंगे। इसके अलावा अगर कोई बंदा जो है आईटीआई पास हुआ है और कोई लोग ऐसे हैं जो डिप्लोमा पास हुए हैं, तो क्या ये लोग फॉर्म को भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं। जो लोग ये कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं आईटीआई या डिप्लोमा, तो उनके लिए ये फॉर्म है कि नहीं, वो एलिजिबल है कि नहीं एलिजिबल है। इसके अलावा ऑनलाइन फॉर्म भरने में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हमें जो है लगाने हैं, जाति, आय जो भी है, हम इसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा और भी जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं उसको हम यहाँ पे जो है समझने वाले हैं। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ सके। तो मैं नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग ही सारी जानकारी को आपको बताऊंगा ताकि आप लोग अच्छे से समझ सकें। देखिए, Bihar DELED होता क्या है पहले समझिएगा तो आपको समझ में आएगा। ये दो वर्षीय का जो है एक पाठ्यक्रम होता है। इसमें ना आप क्लास एक से लेकर आठवीं तक के जो है बच्चों के लिए पढ़ाते हैं। अगर आपके पास बारहवीं के बाद अगर आपने जो है DELED कोर्स कर रखा हुआ है तो आप एक से पाँच के लिए बच्चों को पढ़ाते हैं। और DELED करने के बाद से अगर आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं, जो तीन साल का ग्रेजुएशन होता है जिसको हम लोग डिग्री बोलते हैं, तो आप एक से आठ के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। लेकिन इसमें आपको जो है सीटेट पेपर वन और सीटेट पेपर टू पास करना होगा, वन एंड टू, तो आप एलिजिबल हो जाते हैं शिक्षक बनने के लिए। जब भी गवर्नमेंट वैकेंसी आएगी शिक्षक की तो आप आवेदन करेंगे, तो ये आपकी एलिजिबिलिटी होती है, जो दो वर्ष का एक डिप्लोमा पाठ्यक्रम होता है। अब देखिए, इसमें BED लोग फॉर्म नहीं भर सकते हैं। जो भी कैंडिडेट्स मतलब BED होते हैं वो शिक्षक एक से पाँच के लिए नहीं बनेंगे, क्योंकि ये नियम पहले था, अब हटा दिया गया है। अब देखिए, समझते हैं एक चीज़ और, जो कैंडिडेट्स ग्रेजुएशन कर रहा है साथ साथ ये भी करना चाहता है तो क्या कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोग का यही आ रहा है कि सर मैं ये कोर्स कर रहा हूँ, वो कोर्स कर रहा हूँ और मैं फॉर्म भर सकता हूँ कि नहीं भर सकता हूँ। तो देखिए, यहाँ हमारा जवाब है नो। जी हाँ दोस्तों, क्यों नहीं नो? देखिए, मान लीजिए आप जो है यहाँ पे एडमिशन ले लेते हैं DELED में, ठीक है ना, DELED में एडमिशन ले लेते हैं और आप ले लेते हैं ग्रेजुएशन वाले में, और ये दोनों रेगुलर कोर्स आप ले लेते हैं क्योंकि ये रेगुलर होता है और ये भी आपका रेगुलर होता है। तो फिर अगर आप दोनों पकड़े जाते हैं तो दोनों ही डिग्री वैलिड हो जा सकती है और आपके ऊपर जुर्माना लग सकता है, आपको जो है जेल भी जाना सकता है। तो ये चीज़ें होती है। आप कोई एक ही करिए, या तो पहले ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लीजिए या तो पहले DELED कंप्लीट कर लीजिए, कोई एक करने के बाद ही आप कर पाएंगे। डुअल डिग्री आप एक साथ नहीं कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, डुअल डिग्री ये हो जाएगा ना एक तरह से, तो ये आप नहीं कर सकते हैं। इस चीज़ को विशेष ध्यान देना है। तो डबल डिग्री आपको नहीं मिलेगा, ये चीज़ ध्यान देना है। तो जो भी कैंडिडेट्स ऑलरेडी कोई कोर्स कर रहे हैं तो वो उसके साथ में DELED का कोर्स नहीं कर सकते, क्योंकि DELED में आपको जो है ना रेगुलर क्लासेस भी करने होते हैं। तो आपके अटेंडेंस 80 परसेंट नहीं आएंगे तो फिर आपका यहाँ पे सर्टिफिकेट इशू होने में दिक्कत हो सकती है। तो ये चीज़ें आपको विशेष ध्यान देना है। अगर कोई बंदा जो है सरकारी नौकरी कर भी रहा है, कोई दूसरे पोस्ट पे है और वो चाह रहा है कि हम शिक्षक अब बने, तो भी वो नहीं कर सकता है। पहले उनको सरकारी नौकरी छोड़नी होगी, फिर वो DELED में एडमिशन ले सकता है, समझ रहे हैं ना। तो ये चीज़ें हैं, भले आप कोई भी कोर्स कर रहे हो साथ में DELED चाह रहे हैं करने के लिए, नहीं कर सकते हैं, पहले उसको कंप्लीट कर लीजिए फिर आप इसमें एडमिशन ले लीजिए। अगर मान लीजिए आप 2024 में ही ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहे हैं, ठीक है ना, आपने ग्रेजुएशन में पहले से ऑलरेडी पढ़ाई कर रहे हैं, 2024 में कंप्लीट कर रहे हैं, तो आप इसके लिए फॉर्म भरिए, क्योंकि आपका जो सेशन कहलाएगा वो आ जाएगा 24 से लेकर 26 तक, क्योंकि आप 2024 में ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेंगे तो फिर आप 24 से 26 के लिए DELED के लिए एडमिशन ले लिए। तो ये होता है। अगर आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं तो क्या आप फॉर्म भर सकते हैं? हाँ, ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं तो उसके बाद भी आप DELED कर सकते हैं, या अगर बारहवीं पास हैं तो भी आप DELED यहाँ पे कर सकते हैं, या बारहवीं अपीयरिंग है तो भी आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। 2024 में आपका Result घोषित हो जाएगा, लेकिन ध्यान रखना आपको 50% जो है होना चाहिए ग्रेजुएशन में, सॉरी इंटरमीडिएट में, तो आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और पास जब होंगे तो उस समय भी आपको 50% मैंडेटरी होगा अगर आप अपीयरिंग में फॉर्म भरते हैं तो। अगर 50% नहीं आएगा तो आपका एडमिशन ही नहीं होगा। तो ये आप समझ गए कि कोई भी ऐसा बंदा है जो ग्रेजुएशन के साथ साथ DELED करना चाहता है वो फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकता है। समझ में आ गया। अब बात आती है कि क्या कोई बंदा आईटीआई पॉलिटेक्निक डिप्लोमा कर रहा है तो साथ में DELED कर सकता है कि नहीं कर सकता है? वो भी नहीं कर सकता है। और क्या कोई बंदा जो है पॉलिटेक्निक कर चुका है, डिप्लोमा कर चुका है, आईटीआई कर चुका है, तो क्या वो फॉर्म को भर सकता है कि नहीं भर सकता है, मतलब इसके लिए एलिजिबल है कि नहीं एलिजिबल है। तो ये भी देखिए ऑलरेडी यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन में ही जारी मतलब बता दिया गया। यहाँ पे आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे ऑलरेडी जो है नोटिफिकेशन में ये जानकारी यहाँ पे आपको बताई गई है। यहाँ देखेंगे तो ये जानकारी यहाँ पे लिखा हुआ है कि कौन लोग एलिजिबल है, कौन लोग एलिजिबल नहीं है। देखिए मैंने ऑलरेडी जो है इसके ऊपर डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग पूरा वीडियो देखते नहीं जिसकी वजह से आप लोग को बहुत सारा कंफ्यूजन हो जाता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि निदेशक शोध एवं प्रशिक्षण शिक्षा विभाग बिहार पटना के पत्रांक संख्या इतना के आलोक में वैसे अभ्यर्थी जो शास्त्री, पॉलिटेक्निक, आईटीआई या अन्य प्रकार की योग्यता रखते हैं वे DELED कोर्स में नामांकन के लिए पात्र नहीं होंगे। मतलब क्या पॉलिटेक्निक या आईटीआई कैंडिडेट्स या जो है शास्त्री जैसे अगर योग्यता धारण करते हैं तो वो जो है इस मतलब DELED कोर्स के लिए एलिजिबल नहीं है। यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है। लेकिन यहाँ लिखा गया है, लेकिन यदि किसी अभ्यर्थी ने टेन प्लस टू में वोकेशनल कोर्स के अंतर्गत योग्यता हासिल की है अथवा उन्होंने मध्यमा के बाद इंटरमीडिएट अथवा फोकोनिया के बाद इंटरमीडिएट की योग्यता हासिल की है, वो यहाँ पे आवेदन दे सकता है। तो पॉलिटेक्निक आईटीआई वाले जो कैंडिडेट्स हैं या शास्त्री से अगर कोई ने कर रखा हुआ है तो वो यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे जो है साफ साफ ये चीज़ यहाँ पे लिख दिया है नोटिफिकेशन में, आप यहाँ पे समझ सकते हैं।
अब अगला क्वेश्चन है कि फॉर्म भरते समय कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हमें अपलोड करना है। देखिए, फॉर्म भरते समय अगर आप जो है अपीयरिंग से मतलब फॉर्म भरेंगे कि हमारा ट्वेल्थ अपीयरिंग है और 2024 में आपका एग्जाम कंप्लीट होगा, Result 2024 में आएगा, तो आपको जो है ना सिर्फ और सिर्फ मैट्रिक मांगेगा, बस मैट्रिक का जो है सर्टिफिकेट या अंक पत्र कोई आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। और अगर आप ट्वेल्थ पास हैं, टेंथ प्लस ट्वेल्थ दोनों पास हैं, अपीयरिंग में नहीं है, तो आप मैट्रिक इंटर दोनों सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे देना होगा। दूसरा चीज़ समझ गए। अब आपको बात आती है कि अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो अपना जाति प्रमाण पत्र यहाँ पे आपको देना होगा, जो R O level revenue officer के द्वारा बनता है वही वाला जाति प्रमाण पत्र आपको लगेगा। अगर आप बी सी या ई बी सी से आएंगे, नोट करते जाइएगा आप लोग, तो आपको जो है नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट, यहाँ पे देखिए क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। तो बी सी ई बी सी कैंडिडेट्स के लिए जो है ना एक नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट बनता है, वो आपको यहाँ पे बनवाना होगा। अब नॉन क्रीमी लेयर क्या होता है, देखिए नॉन क्रीमी लेयर बनवाने के लिए आपको जाति, निवास और आय, ये तीन चीज आप बनवाते हैं तब जाके आपका जो है यहाँ पे नॉन क्रीमी लेयर बनता है। ये तीनों बन जाएगा, उसके बाद से आप नॉन क्रीमी लेयर के अप्लाई करेंगे तो आपका यहाँ पे जो है बनता है। तो जाति अलग हो गया और नॉन क्रीमी लेयर अलग हो गया, तो नॉन क्रीमी लेयर यहाँ पे मांगा गया है जो बी सी बी सी से है। तो अगर आप ई डब्ल्यू एस से आते हैं तो आपको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट यहाँ पे देना होगा। दिव्यांग है तो दिव्यांग सर्टिफिकेट, और इसके अलावा अगर आप जो है ऑलरेडी सेवारत हैं या सेवानिवृत्त हैं, दिव्यांग है, भूतपूर्व सैनिक कर्मचारी हैं, तो उसका जो है यहाँ पे डिटेल्स आपको यहाँ पे उसका प्रमाण पत्र यहाँ पे आपको देना होगा। इसके अलावा कोई आपको एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे नहीं लगेगा। और आप बिहार के निवासी हैं तो आपको निवास प्रमाण पत्र यहाँ पे देना जरूरी है, जो कि आपको अपलोड करना है। जब आप वहाँ पे फॉर्म भरेंगे ना तो आप पूछेगा क्या बिहार के निवासी, आपको हाँ कर देना है, और हाँ करते ही वहाँ पे आपको निवास सर्टिफिकेट आपको अपलोड कर देना है। तो यही सब डॉक्यूमेंट्स आपको लगेगा, बाकी फोटो आपको यहाँ पे लगेगा और सिग्नेचर जो लग रहा है वो लगेगा, और बाकी जो एप्लीकेशन फ़ी लग रहा है वो आपको देना होगा। इसके अलावा कोई भी आपको एक्स्ट्रा जो है डॉक्यूमेंट्स देने की आवश्यकता नहीं पड़ रही है। तो ये सारी चीज़ें थी फ्रेंड्स, आप लोग के जो है सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। बहुत सारे लोगों का फॉर्म गलती हो गया है तो क्या हम उसमें सुधार करेंगे? देखिए अब ये फ्यूचर की बात है, फॉर्म भरते समय आपको यहाँ पे लिख दिया गया ऑलरेडी कि आप कोई भी गलती का सुधार नहीं करेंगे। यहाँ न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि कृपया अपना नाम, मोबाइल, ईमेल विवरण अत्यंत सावधानीपूर्वक भरे, भविष्य में परिवर्तन संशोधन का कोई भी अनुरोध विचारणीय नहीं होगा। तो ये जो है बोल दिया गया पहले ही, तो आप लोग फॉर्म को सही से भरिएगा। अगर फ्यूचर में एडिट करने का, सुधार करने का ऑप्शन आता है तो हम अलग से एक वीडियो लेकर आएंगे कैसे सुधार किया जाएगा, क्या प्रोसेस होता है। तो I hope friends आप लोग समझे होंगे जो भी डाउट्स आप लोगों का था। इसके अलावा और भी कोई डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। अगर आपको Syllabus के ऊपर वीडियो चाहिए तो Syllabus के ऊपर आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हाँ Syllabus के ऊपर हमें वीडियो लेकर आइए, आ, कितना परसेंट लाएंगे तो हमारा गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा और कॉलेज फी क्या होता है, ये सब तमाम चीज़ें अगर आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हम एक प्रॉपर वीडियो लाने की पूरी कोशिश करेंगे। कमेंट ज़्यादा आएगा तभी हम यहाँ पे बना पाएंगे। तो I hope आपको सारी जानकारी समझ में आया होगा। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।